हिंदू धर्म में कई तरह की मान्यताएं प्रचलित हैं। पूजा पाठ से लेकर व्रत, त्यौहार और रोज़मर्रा के जीवन से जुड़ी कई बातों के बारे में बताया गया है। इसमें सोने, जागने, खाने, पीने, उठने, बैठने तक के नियमों का जिक्र है। vastushastra में इस बारे में विस्तार से बताया गया है कि कोई चीज़ कहाँ पर होनी चाहिए या कोई काम करते समय दिशा और स्थान का ध्यान कैसे रखना चाहिए। इसके अलावा कई चीज़ों को शुभ माना जाता है और कई चीज़ों को अशुभ माना जाता है। जैसे कि तीन या तीन नंबर को शुभ नहीं माना जाता है। ख़ास तौर पर खाने पीने की चीज़ों के मामले में इस बात का विशेष ध्यान दिया जाता है कि तीन की संख्या में कुछ ना दिया जाए और ना ही लिया जाए। इसके अलावा किसी को भोजन की थाली में एक साथ तीन रोटियां भी नहीं परोसी जाती हैं। खाना परोसते समय पहली बार में सिर्फ दो या चार रोटियां ही दी जाती हैं। लेकिन क्या इसके बारे में आपने सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? अगर नहीं तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि आखिर क्यों थाली में तीन रोटियां एक साथ नहीं दी जाती हैं और इसके पीछे की वजह क्या है। तीन रोटियां थाली में परोसने का संबंध मौत से है। बता दें कि vastushastra में तीन नंबर को अशुभ माना जाता है, लिहाजा भोजन की थाली में एक बार तीन रोटियां नहीं परोसनी चाहिए। इसके अलावा मृत्यु के बाद जब किसी शख्स की तेरहवीं होती है तो उसमें मृतक के लिए एक थाली लगाई जाती है और उसमें तीन रोटी या पूड़ी परोसी जाती हैं। मौत से जुड़े सभी संस्कार में थाली में एक साथ तीन रोटियां परोसी जाती हैं, इसलिए बाकी दिनों में इससे बचने की कोशिश की जाती है। दूसरा है, लड़ाई झगड़ा बढ़ने का रहता है खतरा। खाने की थाली में एक साथ तीन रोटियां नहीं परोसने की वजह यह भी है। ऐसा करने से घर के सदस्यों के मन में लड़ाई झगड़े के भाव आते हैं, घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है, इसलिए थाली में एक साथ तीन रोटियां परोसने से बचना चाहिए। इसके साथ साथ एक वैज्ञानिक कारण भी है एक साथ थाली में तीन बार रोटी परोसने का। भोजन की थाली में एक साथ तीन रोटियां नहीं परोसने के पीछे एक वैज्ञानिक कारण भी माना जाता है। दरअसल एक्सपर्ट सलाह देते हैं कि अगर शरीर को स्वस्थ रखना है तो एक बार में ज़्यादा खाना नहीं खाना चाहिए। एक वयस्क को यानी एक बड़े व्यक्ति को एक बार में एक कटोरी सब्जी, एक कटोरी दाल, दो रोटी और लगभग पचास ग्राम चावल ही खाने चाहिए। तीन या इससे ज़्यादा रोटियां एक साथ खाना सेहत के लिए ठीक नहीं माना जाता है। तो ये थी जानकारी एक साथ तीन रोटी थाली में ना परोसने की। आपको ये जानकारी कैसी लगी है हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।